सब्सक्राइब ना फॉर अल्ली लीडिस्ट एंड ट्रेंडिंग अप्डेश्ट अब हम आपको कुछ ऐसे रीजन्स बताने वाले हैं वज़ा बताने वाले हैं कि कैसे अली को नी बन सकते हैं बिक पॉस सीजन चौधा के विजिता क्या है पूरी खबर? क्या है पूरी वज़ाएं? बताते हैं आपको लिकिन अगर भी देख आपने हमारे चानल इंट्रेंट नियूस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को तुरन सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को भी ज़रूर दबादे बैस सबसे पहली वज़ा है कि वो स्ट्रॉंग है, ओपीनियेटिड है और कोई भी फालतू की लड़ाई घर के अंदर नहीं करते हैं इसके बारे में ज़ादा एक्स्प्लिनेशन देने की ज़रूरत नहीं है पहला और काफी स्ट्रॉंग रीजन यही है दूसरा रीजन यह है कि इनकी बॉंडिंग शो में काफी अच्छी रही है बले ही अरशी खान के साथ हो, राहुल वैदे के साथ हो या फिर इनकी बॉंडिंग हो और किसी सदस्थे के साथ इसके बाद तीसरे नंबर पर आते हैं, वो है उनका डेडिकेशन जैस्मीन के लिए और उनकी पेरिंग जैस्मीन के साथ जिहां सबसे ज़्यादा हाइलाइट बिग बॉस सीजन 14 का, अगर कोई कपल रहा है तो वो जैसली और रूबीनव ही रहे है यानि कि अली जैस्मीन ही रहे हैं और रूबीनव दलाइट भी और अभिनव शुक्ला ये दोनों कपल्स हैं जो काफी चर्चाओं में रहे लेकिन जैसली ज़्यादा खबरों में इस वज़े से रहे क्योंकि दोस्ती इनकी आगे बड़ी इसी शो की जरीए आगे है अली और रूबीना जिहां रूबीना और अली जो की काफी अच्छे से बॉन कर गए जैस्मीन के शौकिंग एविक्शन के बाद जिस तरीके से रूबीना ने अली को संभाला था वो अली के दिल को पूरे तरीके से छूगया और पाँचवा सबसे स्ट्रॉंग रीजन ये है कि भाई और गैनिक सपोर्ट सिस्टम है उनका जहां अली गोनी के शोशल मीडिया ट्रेंस जो होते हैं वो उनके जैनुएन फैंस की विजए से हैं और अगर वो शो को जीतते हैं तो वो बिना किसी पियार कैमपेंज के शो जीत जाएंगे तो भाई ये पाँच बड़ी वजाए हैं जो अली गोनी इस शो के विजयता होंगे आपका क्या कहना है क्या रेक्शन एंस अफ़र हमें नीची कॉमें सेक्शन की जरी अपनी राइस जरूर बता हैं और ऐसी तो आपडेट्स के लिए जोड़ी हमारे चैनल इंट्रे नियूस के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब ना फर अल्टेस्ट एंट्रेंडिंग अपडेट्स